जो semiconductor की दिक्कतें हैं उसकी खत्म होने की बात भी की जा रही है और ये बात सीधा यूनियन मिनिस्टर ने कही है। गुजरात के साणंद में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगने जा रहा है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री Ashwini Vaishanw ने प्लांट का भूमि पूजन किया। उनसे बातचीत की है हमारी संवाददाता सुमिता करीर ने। आइए सुनवाते हैं आपको।
आपने काफ़ी सारे आंकड़े दिए स्टेज के ऊपर कि एक्सपोर्ट्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट्स 8 लाख करोड़ से भी ज़्यादा हो गए हैं। अब ये जो प्लांट यहाँ पे सेटअप हो रहा है उसकी वजह से एक्सपोर्ट इकोसिस्टम जो है इंडिया का किस तरीके से स्ट्रेंथन होगा, बिकॉज इंडिया का एक बहुत बड़ा फोकस है एक्सपोर्ट्स के ऊपर।
Definitely make in India programme को और एक्सपोर्ट के प्रोग्राम को बहुत अच्छा इससे मदद मिलेगी, क्योंकि अगर semiconductor आपका मैन्युफैक्चरिंग दूसरी चीज़ों के साथ है तो उसकी रेजिलिएंट सप्लाई चेन बनती है, तो सप्लाई चेन बहुत भरोसेमंद बनती है, तो उससे बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। और जो आज electronics manufacturing, mobile manufacturing, defence manufacturing, aircraft manufacturing, इन सब में जो एक ज़बरदस्त ट्रस्ट दुनिया का बना है मोदी जी की पॉलिसीज़ के कारण, यही मोदी जी की गारंटी है हमारे युवाओं को, यही मोदी जी की गारंटी है भारत के भविष्य को बनाने की, और मोदी जी की यही गारंटी है कि भारत को 2047 तक विकसित भारत बनाने की।
चलिए तो इस खबर के बाद आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं देश को मिलने वाली कुछ नई वंदे भारत ट्रेनों की भी। कल ये दिन चुना गया है जब देश को कुछ नई वंदे भारत ट्रेनें मिलेंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को 9 वंदे भारत ट्रेनों की सौगात देंगे। पीएम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इन ट्रेनों को हरी झंडी देने वाले हैं। गुजरात को तीसरी वंदे भारत ट्रेन मिलेगी, अहमदाबाद से ये जामनगर तक जाएगी। वहीं केरल को दूसरी वंदे भारत ट्रेन मिलेगी जो कासरगोड और तिरुवनंतपुरम के बीच चलेगी। और इसके साथ ही चेन्नई, विजयवाड़ा और तिरुनेलवेली, मदुरई, चेन्नई, पुरी और कई सारे रूट्स पर जयपुर से उदयपुर, पटना से रांची और पटना से हावड़ा के बीच भी वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई जाएगी।